हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। आज का सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम लोग यहाँ पे child development pedagogy एंड आपका psychology का एक बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये मेरी पहली वीडियो है एंड मैं ये कह सकती हूँ कि ये हमारा Part-1 होगा जहाँ पे हम इंटेलिजेंस के बारे में आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, Part-1 मैंने इसलिए कहा क्योंकि आज ये जो सेशन है ये मेरे हैंड रिटन notes हैं जो कि मैंने खुद प्रिपेयर किए हैं एंड सभी के सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ऐड किया है मैंने। यहाँ पर हम इस सेशन में पूरा का पूरा जो ये बुद्धि के ऊपर जो भी मेरे Part-1 Part-2 में जो भी सेशन आएगा उसमें हम लोग सारी चीज़ें कवर कर लेंगे, जैसे कि बुद्धि क्या होती है, बुद्धि के सिद्धांत, बुद्धि का मापन, बुद्धि परीक्षणों के प्रकार, बुद्धि लब्धि, मतलब कि सारी चीज़ें बुद्धि से रिलेटेड आपकी यहाँ पे कवर हो जाएगी इस वीडियो के माध्यम से। ठीक है, एंड ये हमारा Part-1 होगा क्योंकि पॉसिबल नहीं है कि एक ही वीडियो में मैं सारी चीज़ें करा दूं, इससे क्या होगा कि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी एंड फिर आपको पढ़ने में भी मज़ा नहीं आएगा। सो, इसीलिए यहाँ पर हम लोग Part-1 में सिर्फ मीनिंग को एंड मापन को और थोड़ा सा हम बुद्धि लब्धि को देखेंगे एंड जो हमारा Part-2 आएगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे बेसिकली उसमें हम लोग सिद्धांतों को और कुछ प्रकारों को डिस्कस करेंगे। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, बिल्कुल भी सेशन को मिस मत करिएगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बुद्धि के मीनिंग से चलेंगे एंड धीरे धीरे हम लोग सारी चीजें डिस्कस करते जाएंगे क्या क्या चीजें हैं। ओके, अगर मैं बुद्धि के मीनिंग की बात करूं कि बुद्धि शब्द का मीनिंग मतलब क्या होता है, है ना, क्या क्या चीजें होती हैं, तो आपको याद रखना है बुद्धि की इटोमोलॉजी। ठीक है, सबसे पहले तो बुद्धि वर्ड जो है, जो इंटेलिजेंस वर्ड है बेसिकली english का, ये english का इंटेलिजेंस वर्ड जो है वो कहाँ से आया है, उसकी उत्पत्ति यानी कि इटोमोलॉजी पूछी जाती है। तो याद रखना कि लैटिन भाषा से आया है। ठीक है, इसको लैटिन ही माना जाता है। ओके, लैटिन भाषा के दो शब्दों से आया है, इंटर प्लस लर्ज। ठीक है, ये आपको एक याद रखना है। और इसके अलावा एक और पूछा जाता है कि जो बुद्धि का जो ये जो इंटर इंटेल इंटेलर्ज जो वर्ड है ये इंटेलिजेंटिया से आया है। ठीक है, कई बार आपको इंटेलिजेंटिया देखने को मिल जाएगा या आपको इंटेलिजेंट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो दोनों ही याद रखना है। और इंटेलिजेंटिया का अगर मैं मीनिंग की बात करूं कि भाई क्या मतलब होता है, तो उसका मतलब होता है टू अंडरस्टैंड, यानी कि किसी चीज को समझना। ओके, सो आपको ये याद रखना है कि इंटेलिजेंस वर्ड जो है वो लैटिन भाषा के इंटेलिजेंटिया या इंटेलिजर से आया है। ठीक है, जिसका मतलब होता है या तो चयन करना या कुछ समझना। ओके, अब अगला पॉइंट देखेंगे कि सबसे पहले बुद्धि की औपचारिक परिभाषा किसने दी। पहला आपको यह प्रश्न याद रखना है कि सबसे पहले बुद्धि का जो फॉर्मल एक डेफिनेशन थी वो किसने दिया था, तो याद रखना कि बोरिंग, उनका नाम था बोरिंग।
ठीक है। बोरिंग ने सबसे पहले बुद्धि की औपचारिक परिभाषा दी थी, ठीक है। और उन्होंने क्या कहा, बोरिंग ने 1923 में बुद्धि के बारे में ये कहा कि बुद्धि परीक्षण जो मापता है वही बुद्धि है। याद रखना गाइज, ये, ये एग्जाम्स में आपके आ चुका है पिछले, ठीक है। यहाँ पर बोरिंग ने अपनी डेफिनेशन दी और उन्होंने ये कहा कि बुद्धि परीक्षण जो मापता है वही बुद्धि होती है। ये डेफिनेशन पहली बार बोरिंग ने फॉर्मल डेफिनेशन दी थी। तो अगर आपके एग्जाम में आता है कि भाई बुद्धि की और जो है सर्वप्रथम परिभाषा, औपचारिक परिभाषा किसने दी, तो आपको याद रखना है 1923 में बोरिंग ने दी थी, ठीक है। अब देखो बोरिंग ने ये कहा, अब इसको, इसका मतलब समझो कि ये, ये है क्या, ठीक है। बुद्धि परीक्षण जो मापता है वही बुद्धि है, यानी कि आपके परीक्षण में जितने नंबर आ गए वही आपकी इंटेलिजेंस कहलाएगी। मान लीजिए आपके 100 नंबर आ गए तो आपका इंटेलिजेंस जो है वो नॉर्मल चाइल्ड है, मतलब आप एक नॉर्मल व्यक्ति हैं, ठीक है। अगर आपकी बुद्धि लब्धि जो है मान लो कि 120 से ऊपर है तो आप जो है सुपीरियर है। तो यानी कि इससे क्या हुआ कि बुद्धि के स्वरूप के बारे में हमें अच्छे से पता नहीं चल पाया, मतलब कि आप किसी की बुद्धि लब्धि के आधार पर उसकी बुद्धि नहीं बता सकते हो। इसीलिए मनोवैज्ञानिकों ने क्या किया कि बुद्धि को तीन भागों में विभाजित किया। बुद्धि को परिभाषित करने के लिए मनोवैज्ञानिकों ने बुद्धि को तीन प्रमुख भागों में विभाजित किया और बुद्धि का अंदाजा लगाया कि बुद्धि बेसिकली होती क्या है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि मनोवैज्ञानिकों ने कौन-कौन सी कैटेगरी में बुद्धि को डिवाइड किया था। सबसे पहले आता है बुद्धि को, कुछ मनोवैज्ञानिकों ने कहा कि बुद्धि क्या होती है, वातावरण के साथ समायोजन करने की क्षमता के रूप में होती है। दूसरे तरह के ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने कहा कि सीखने की क्षमता जो होती है वो बुद्धि होती है। एंड तीसरे प्रकार के कुछ मनोवैज्ञानिक ऐसे थे जिन्होंने कहा कि बुद्धि जो है वो अमूर्त चिंतन, यानी कि जो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है वो अमूर्त चिंतन करने की योग्यता या क्षमता बुद्धि होती है। तो बुद्धि को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों के द्वारा। पहले वाले ये कहते थे कि भाई हम अपने एनवायरनमेंट में जितना एडजस्ट करेंगे अपने आप को वो हमारी बुद्धि है। दूसरे लोग कहते थे कि भाई सीखने की क्षमता जो है वो हमारी बुद्धि है। एंड तीसरे लोग कहते थे कि अमूर्त चिंतन जो व्यक्ति करता है उसी को उस, उसी को बुद्धि, बुद्धि, बुद्धिमान माना जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब ये जो तीनों, ये जो वर्गीकरण किया गया था इसमें एक दोष था। इसमें दोष क्या था ना कि एक इसमें, इसमें डीमेरिट ये थी कि आप केवल एक श्रेणी में जो है बुद्धि को परिभाषित नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब मान लो कि मान लो कि आप वातावरण में समायोजन कर लेते हो, ठीक है, मान लो आपकी क्षमता है, तो क्या मैं ये, ये ना समझूं कि आप सीख नहीं सकते, क्या मैं ये ना समझूं कि आप अमूर्त चिंतन नहीं कर सकते, या मान लो कि आप अमूर्त, अमूर्त चिंतन तो कर सकते हो लेकिन आप, आप सीख नहीं सकते, ऐसा तो हम नहीं मान सकते ना। तो यानी कि दोष ये था कि हम किसी एक कैटेगरी में बुद्धि को डिवाइड नहीं कर सकते हैं, इसीलिए बुद्धि को क्या कहा गया कि भाई बुद्धि जो है वो केवल एक क्षमता नहीं होती, बल्कि बुद्धि जो है वो अनेक क्षमताओं का समूह होता है, इसमें अनेक तरह की क्षमताएं सम्मिलित होती है। यानी कि बुद्धि को क्या कहा गया, एग्रीगेट कहा गया, ठीक है। बुद्धि क्या होती है, एग्रीगेट होती है। बुद्धि जो है वो समुच्चय होती है। बुद्धि जो है एक तरह की अनेक क्षमताएं होती हैं, ठीक है। बुद्धि एक, एक ना होकर के अनेक होती है, ठीक है, ये याद रखना। अब देखो इसके, इसमें जो गलती निकाली गई इसके आधार पर वेशलर आए। एक नाम आपको याद रखना है, 1939 में एक मनोवैज्ञानिक आए जिनका नाम था वेशलर। वेशलर ने बुद्धि की सबसे ज्यादा अच्छी परिभाषा दी, ठीक है, याद रखना है कि वेशलर ने बुद्धि की सबसे सर्वश्रेष्ठ परिभाषा देते हुए ये कहा कि बुद्धि जो है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है गाइस, ये याद रखना है। वेशलर ने क्या कहा कि बुद्धि एक समुच्चय या हमारी सार्वजनिक क्षमता होती है जिसके सहारे हम या कोई व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण किसी भी क्रिया को करता है, विवेकशील चिंतन करता है और वातावरण के साथ बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव तरीके से एडजस्ट कर लेता है, ठीक है। वेशलर ने कहा कि बुद्धि क्या है, एग्रीगेट है। बुद्धि एक ना होकर के बुद्धि क्या होती है, अनेक बुद्धि में हमारी क्षमताएं होती हैं, बुद्धि में अनेक क्षमताएं होती हैं, जैसे समुच्चय कहा गया, जिसके सहारे हम किसी भी काम को, अ, पर्पसफुल करते हैं तरीके से और हम चिंतन करते हैं एंड अपने एनवायरनमेंट में एडजस्ट हो जाते हैं। ये डेफिनेशन वेशलर ने 1939 में दी, जो कि सबसे अच्छी परिभाषा मानी गई। इसके अलावा अन्य परिभाषा देख लेते हैं फटाफट से। बुद्धि की अन्य लोगों ने भी परिभाषाएं दी जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपके एग्जाम में आ सकता है। सबसे पहली परिभाषा है बकिंघम की। ये परिभाषा आपके एग्जाम में आ चुकी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बकिंघम ने कहा कि सीखने की योग्यता क्या होती है, बुद्धि होती है। गाल्टन ने देखो क्या कहा, बकिंघम ने कहा सीखने की योग्यता। अब जब गाल्टन आपसे पूछेगा तो सीखने के साथ साथ गाल्टन, गाल्टन ने बोला कि बुद्धि पहचानने की भी क्षमता होती है, ठीक है, याद रखना। मैकडूगल ने बोला कि बुद्धि जन्मजात होती है, ठीक है, जन्मजात प्रवृत्ति को अतीत के अनुभवों से हम सुधारते हैं, यानी कि जो हमारे इंस्टिंक्ट होते हैं, हम हमारे जो हमारे जो जन्मजात क्षमताएं होती हैं उनको हम सुधारते हैं, उसी को बुद्धि कहा। किसने, मैकडूगल ने। और बिने ने क्या कहा, बिने ने कहा कि ठीक से हम कोई निर्णय लेते हैं, हम समझते हैं, तर्क करते हैं, ये बुद्धि के लिए आवश्यक है, ठीक है। ये परिभाषा बुद्धि, बुद्धि की किसने दी, बिने ने दी, जिसमें बिने ने किस किस पे फोकस किया, डिसीजन लेने पे फोकस किया, समझने पे फोकस किया और लॉजिकल रीजनिंग पे फोकस किया। तो ये तीन चार परिभाषाएं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है, ठीक है। मैकडूगल, मैकडूगल, बकिंघम, गाल्टन, बिने और वेशलर की और बोरिंग की भी याद रखनी है। अब हम चलते हैं बुद्धि के कुछ प्रकारों को डिस्कस करते हैं। बुद्धि कितने प्रकार की होती है, टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस में क्या-क्या चीजें हैं, ठीक है।
टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस में सबसे पहले आता है ई एल थॉर्नडाइक, यानी कि एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं, जहां से प्रश्न बहुत आते हैं, ठीक है। बुद्धि के तीन प्रकार बोले किसने? थॉर्नडाइक ने, याद रखना है। पहला बोला उन्होंने सामाजिक बुद्धि, दूसरा बोला मूर्त बुद्धि और तीसरा उन्होंने दिया अमूर्त बुद्धि। ये तीनों ही बुद्धि किसने दिया? थॉर्नडाइक ने दिया। सामाजिक बुद्धि क्या होती है? देखो सामाजिक बुद्धि उन लोगों के अंदर होती है जो सोशली बहुत ज्यादा एक्टिव रहते हैं, जैसे कि कोई सेल्समैन है, कोई नेता है, है ना, या कोई टीचर है। टीचर के अंदर भी हो सकती है भाई सामाजिक बुद्धि, है ना। तो इन लोगों के अंदर क्या है, समाज वाली बुद्धि होती है। मूर्त बुद्धि क्या होती है? इसे हम व्यवहारिक बुद्धि भी कहते हैं, याद रखना, इसे हम व्यवहारिक बुद्धि भी कहते हैं। प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस होती है। ऐसी बुद्धि जो है वो किसके अंदर होती है? कोई इंजीनियर है, ठीक है, जो किसी वस्तुओं को, जो किसी वस्तुओं से कार्य करते हैं उनके अंदर इस तरह की बुद्धि होती है। जैसे इंजीनियर है, कोई मैकेनिक है, ठीक है, कोई मैकेनिक हो गया, या आ, कोई ऐसा व्यक्ति जो जो कोई मशीनों से कार्य कर रहा है, उनके अंदर मूर्त बुद्धि होती है, ठीक है। अमूर्त बुद्धि किसके अंदर होती है? जैसे कि कोई चित्रकारी कर रहा है, कोई चित्रकार है, कोई लेखक है, ठीक है, कोई लेखक है, कोई कहानी लिख रहा है, कोई कवि है, ठीक है, या फिर आ, कोई भी ऐसा व्यक्ति है, टीचर के अंदर भी हो सकती है। अमूर्त बुद्धि वो लोग होते हैं जो अमूर्त रूप से सो, सोचते हैं, मतलब कि जो बहुत ज़्यादा इमेजिनेशन कर लेते हैं, जैसे कि कोई मूर्तिकार हो गया, इन लोगों के अंदर कौन सी बुद्धि होती है? अमूर्त बुद्धि होती है। मूर्त बुद्धि किसके अंदर होती है? जो मशीनों से, वस्तुओं से कार्य करते हैं, ठीक है, ऐसी जॉब जिसमें वस्तुओं से उनको काम करना हो, जैसे कोई मैकेनिक है, इंजीनियर है, ठीक है। और सामाजिक बुद्धि कौन है? जैसे कोई नेता है, कोई लेखक है, कोई कोई एंकर है, ये लोग कौन है? सामाजिक बुद्धि वाले लोग हैं, ठीक है। अब चलते हैं अगली बुद्धि के दूसरे टाइप की तरफ। पहला बुद्धि का टाइप हमने डिस्कस किया थॉर्नडाइक का, दूसरा बुद्धि का टाइप है वर्णन तथा हैब के अनुसार, ठीक है। ये दूसरा टाइप है वर्णन और हैब ने बुद्धि के बुद्धि के प्रकार बताए, इसको भी याद रखिएगा गाइस। REET के अंदर कुछ भी पूछा जा सकता है, अगर मैं REET की बात करूँ तो, ठीक है, डेप्थ में भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है। देखो पहला आता है बुद्धि जननी क्षमता के रूप में। जननी क्षमता के रूप में मतलब कि इसके अंदर कहा गया कि बुद्धि जो है वो पूरी की पूरी हेरिडिटी पे बेस्ड होती है। किस पे? बुद्धि को जननी क्षमता कहा, यानी कि बुद्धि को हम अपनी हेरिडिटी से लेकर के आते हैं, तो इसीलिए बुद्धि को जननी क्षमता के रूप में कहा गया। किसने कहा जननी क्षमता के रूप में? वर्णन ने। और अगर मैं हैब की बात करूं तो हैब ने बोला कि इसे इंटेलिजेंस ए कहते हैं, ठीक है। यह बुद्धि का जीनोटाइप होता है। ये सारी चीजें आपको याद रखनी है गाइस, ठीक है। आप इसको वीडियो को दोबारा से देखिएगा तब आपको समझ में आएगा। अगर आप पहली बार ये देख रहे हैं तो आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा इसको। वर्णन और हैब दो लोगों ने बुद्धि को बताया। पहला बताया जननी क्षमता के रूप में बुद्धि, यानी कि बुद्धि हमारी ऐसी होती है जो हम जन्म से लेकर के आते हैं, यानी कि बुद्धि को वंशागत माना गया।
और किसने माना? वर्णन ने। और हैब ने इस बुद्धि को इस बुद्धि को हैब ने क्या कहा? इंटेलिजेंस ए कहा। यानी इंटेलिजेंस ए वो बुद्धि होती है जो हम अपनी हेरिडिटी से लाते हैं और इसको हम जीनोटाइपिक जो है इंटेलिजेंस कहते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं। दूसरा आता है प्रेक्षित व्यवहार के रूप में, यानी कि एज ऑब्जर्व्ड बिहेवियर। इसमें क्या कहा गया कि बुद्धि जो है वो व्यक्ति के जीन्स और उसके वातावरण की अंतःक्रिया के कारण होती है। इसमें हेरिडिटी और एनवायरनमेंट दोनों का रोल बोला गया। प्रेक्षित व्यवहार के रूप में बुद्धि, यानी कि जो हम ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, इसे वर्णन ने बोला प्रेक्षित व्यवहार के रूप में, और इसे हैब ने क्या बोला? इंटेलिजेंस बी बोला। यहाँ पे वो इंटेलिजेंस ए था और ये इंटेलिजेंस कौन सा होता है? बी होता है। किसने बोला? हैब ने। हैब ने क्या बोला? इंटेलिजेंस बी बोला। और इसे हम क्या कहते हैं? फिनोटाइपिक इंटेलिजेंस कहते हैं। अगर आपसे जीनोटाइपिक बोलेगा तो जीन से रिलेटेड हो गया, जीनोटाइपिक जीन से रिलेटेड यानी हमारी हेरिडिटी। और अगर आपसे फिनोटाइपिक बोलेगा तो आपका किससे रिलेटेड हो जाएगा? इन्वायरमेंट से रिलेटेड हो जाएगा। और बुद्धि बी किसने दिया? हैब ने दिया। और ऑब्जर्व्ड बिहेवियर के रूप में बुद्धि किसने बोला? ये बोला वर्णन ने। ठीक है, तीसरा देखते हैं, तीसरा इन्होंने बोला, तीसरा वर्णन ने बोला कि परीक्षण प्राप्तांक के रूप में बुद्धि। अब परीक्षण प्राप्तांक के रूप में बुद्धि का मतलब है कि जो आप टेस्ट में मार्क्स लेके आते हो, यानी कि आपके इंटेलिजेंस टेस्ट में आपका आईक्यू स्कोर जितना आएगा वही आपकी बुद्धि होगी। तीसरे टाइप की बुद्धि में वो बुद्धि बोला गया कि भाई जो आप बुद्धि परीक्षण जो मापेगा वही हमारी बुद्धि होगी। तो इसे हैब ने क्या बोला? इंटेलिजेंस सी बोला। ठीक है, बहुत आसान है, देखो घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपको टेंशन हो रही होगी अगर देखकर। वर्णन हैब के अनुसार क्या याद रखना है? जननी क्षमता के रूप में, आ, मतलब वर्णन ने बोला कि भाई हेरिडिटी से रिलेटेड होती है हमारी बुद्धि, जिसे हैब ने इंटेलिजेंस ए बोला, जीनोटाइपिक याद रखना है। ठीक है, दूसरा होता है ऑब्जर्व्ड बिहेवियर के रूप में बुद्धि, इसको क्या बोला हैब ने? इंटेलिजेंस बी बोला। ठीक है, और इसे फिनोटाइपिक कहा जाता है। और तीसरा क्या होता है हमारा? परीक्षण प्राप्तांक के रूप में बुद्धि, जिसे हैब ने इंटेलिजेंस सी बोला। ठीक है, तो ये याद रखना है। अच्छा, अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको आपको याद रखना है। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है हमने, अच्छा इसको तो डिस्कस हमने कर लिया है कि भाई 1923 में बुद्धि की सबसे पहली परिभाषा जो है, औपचारिक परिभाषा अगर आपसे पूछेगा, फॉर्मल डेफिनेशन किसने दी, तो वो दिया था किसने? बोरिंग ने। उन्होंने कहा कि बुद्धि वही है जो बुद्धि परीक्षण मापता है। अब चलते हैं हम बुद्धि मापन की तरफ। ठीक है गाइस, यहाँ पे हम हमने अभी तक टाइप्स को डिस्कस किया, अब हम डिस्कस करेंगे बुद्धि मापन। बुद्धि मापन देखो क्या है, बुद्धि मापन की अगर मैं बात करूं तो बुद्धि की माप बुद्धि परीक्षणों द्वारा की जाती है। आपको पता है कि बुद्धि की माप हम बुद्धि परीक्षण के द्वारा की, की आ, करते हैं और बुद्धि मापन द्वारा हम ये जानते हैं कि भाई किसी व्यक्ति का बुद्धि का क्या लेवल है, वो कितना इंटेलिजेंट है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ड्राइवर के अनुसार इन्होंने बोला कि बुद्धि परीक्षण किसी भी प्रकार की समस्या होती है जिसके सहायता से एक व्यक्ति कोई मानसिक विकास के स्तर का अनुमान लगाया जा सकता है। यानी कि बुद्धि का मापन जो हम करते हैं उससे हम किसी का भी जो मेंटल लेवल है उसका पता हम इजीली लगा सकते हैं। अब हम देखेंगे कि सबसे पहला बुद्धि परीक्षण जो था वो कब बनाया गया था, ये आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पहला अगर बुद्धि परीक्षण में बोलूं तो 1905 में बिने तथा साइमन के द्वारा मिलके बनाया गया था। अब इसके बारे में कुछ कुछ और बातें हम लोग जान लेते हैं बिने साइमन रिलेट से रिलेटेड फैक्ट्स, ठीक है। 1905 में आया, पहली बात ये याद रखना है। इसके निर्माण में कौन कौन लोग थे, बिने और साइमन दोनों ने मिलके बनाया था, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। अगर आपसे बिने पूछेगा, वैसे तो बिने ही पूछा जाता है ज्यादातर, बिने पूछेगा तो बिने लगा देना, साथ में पूछेगा तो साथ में लगा देना, ठीक है। वैसे बिने ही आता है वैसे तो। और किस भाषा में इसको बनाया गया था, फ्रेंच में, फ्रेंच भाषा में इसको बनाया गया था 1905 में। ये किस तरह का बुद्धि परीक्षण था, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये एक इंडिविजुअल इंटेलिजेंस टेस्ट था, ग्रुप में नहीं था, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण था। इसमें हम इसमें जो जो ये बिने साइमन ने 1905 में जो ये टेस्ट दिया था, इसमें इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने मेंटल एज के रूप में व्यक्ति की बुद्धि को मापकर अभिव्यक्त किया था, यानी कि मेंटल एज के रूप में बुद्धि को इन्होंने बोला था। अब देखो यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये सारे पॉइंट्स। बिने साइमन परीक्षण आया 1905 में, पहला बुद्धि परीक्षण का निर्माण बिने और साइमन द्वारा किया गया था फ्रेंच भाषा में, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण था। इसके बाद क्या किया गया, 1908 में इसे संशोधित किया गया, ठीक है। जब याद रखना 1908 में इसको पहली पहला संशोधन 1905 बुद्धि परीक्षण का पहला संशोधन कब किया गया, 1908 में किया गया। और जब 1908 में इन्होंने जो संशोधन किया था इसमें ये एमए का कंसेप्ट लेकर के आए थे। तो एक क्वेश्चन आता है कि मानसिक आयु, ठीक है, एक प्रश्न पूछा जाता है कि मानसिक आयु का संप्रत्य कब आया, ठीक है, संप्रत्य कब आया, तो आपको चार ऑप्शन दे देगा, 1905 दे देगा, 1908 दे देगा, 1912 दे देगा या 1916 दे देगा, ठीक है, 1912 1916 दे देगा। तो आपको बताना है 1908, ठीक है। यानी कि जो इनका पहला संशोधन किया गया था 1908 में, तब इन्होंने मानसिक आयु का कंसेप्ट दिया था, याद रखना है, ठीक है। मानसिक आयु कब आया, 1908 में आया था, पहले संशोधन जब इसका किया गया था इस परीक्षण का।
उसके बाद 1911 में 1911 में एक बात याद रखना कि इस परीक्षण को english में ट्रांसलेट किया गया। क्या किया गया? इस परीक्षण, ये जो फ्रेंच में था, ठीक है, पहले ये फ्रेंच में था, फ्रेंच से इसको english में ट्रांसलेट किया गया। किसने किया? गोडार्ड ने। किसने किया? गोडार्ड। गोडार्ड नाम याद रखना है, अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया गया 1911 में, ठीक है। उसके बाद मानसिक रूप से मंदित बालकों की बुद्धि मापने में इसका बहुत ज्यादा यूज किया गया था, यानी कि जो बिने साइमन परीक्षण था उसका सबसे ज्यादा यूज जो मेंटली जो रिटार्डेड बच्चे थे उनको, उनकी बुद्धि को मापने में ज्यादा यूज किया गया था। इसके बाद अगला देखो, अगला पॉइंट क्या आता है, अभी तक हम 1911 पे थे, ठीक है, 1911 में संशोधन किया गया, 1911 में ट्रांसलेट किया गया, 1908 में पहला संशोधन किया गया। उसके बाद इस टेस्ट का, इस टेस्ट का यानी कि जो 1905 का बुद्धि परीक्षण था, इसका सबसे महत्वपूर्ण संशोधन कब किया गया? 1916 में किया गया टर्मन के द्वारा। कहां पे? स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये फैक्ट, ठीक है। इस परीक्षण का सबसे इंपॉर्टेंट जो रिवाइज किया गया था वो टर्मन के द्वारा 1916 में किया गया था, यानी इन्होंने बिने साइमन परीक्षण को अपनी तरफ से इन्होंने इसमें कुछ ये चेंजेस टर्मन लेकर के आए और इसे क्या नाम दिया गया बाद में? स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण दिया गया। तो अगर आपसे पूछेगा कि स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण कब आया, तो 1916 में आया। कौन इसको किए, किसने इसको किया था? टर्मन ने किया था, ठीक है। मतलब कि बिने साइमन परीक्षण को इन्होंने चेंज किया, थोड़ा सा इसमें बदलाव लेकर के टर्मन आए और इसीलिए इसको स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण कहा जाता है। स्टैनफोर्ड क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में इसको रिवाइज किया था, ठीक है। उसके बाद पहली बार, अब देखो, जब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ वो ये है कि जब इसको टर्मन के द्वारा संशोधित किया गया तो उन्होंने आईक्यू, वो आईक्यू का कंसेप्ट उन्होंने जोड़ा, ठीक है। क्या जोड़ा टर्मन ने? अब इस परीक्षण में आईक्यू जोड़ा। अब तक जो परीक्षण 1905 वाला था उसमें सिर्फ और सिर्फ मेंटल एज की बात कर रहे थे, लेकिन 1916 में जो टर्मन थे वो आईक्यू लेकर के आए, ठीक है। इसमें कुछ कुल 90 प्रश्न थे जिनको 1000 बच्चों पे इन्होंने किया था। टर्मन ने 90 क्वेश्चंस बच्चों के सामने लेकर के आए, 1000 बच्चों का इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और ये जो स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण था इसमें ये आईक्यू का कंसेप्ट लेकर के आए थे। तो आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है कि भाई आईक्यू का कंसेप्ट जो है वो कौन लेके आया, ठीक है। तो याद रखना कि आईक्यू का कंसेप्ट जो है वो वैसे तो टर्मन सूत्र जो है वो टर्मन ने बताया, पहली बात, ठीक है। सूत्र जो है वो टर्मन ने बताया आईक्यू का। ये जो आपको फॉर्मूला दिख रहा है ये फॉर्मूला किसने दिया, तो ये आपको याद रखना है कि आईक्यू का फॉर्मूला जो है वो टर्मन ने दिया। और अगर मैं आपसे पूछूं कि आईक्यू का संप्रत्य सबसे पहले किसने दिया था, तो याद रखना कि टर्मन से पहले 1912 में किसने दिया था, विलियम स्टर्न ने दिया था, ठीक है। ये एक्स्ट्रा है कि विलियम स्टर्न ने सबसे पहले आईक्यू का कंसेप्ट बोला, ठीक है। विलियम स्टर्न ने बोला कि भाई हम आईक्यू को मेंटल एज और क्रोनोलॉजिकल एज यानी कि M A upon C A करके हम कर सकते हैं। ये चीज टर्मन ने बोली, लेकिन इसमें जो हंड्रेड का फॉर्मूला लगाया वो किसने लगाया, टर्मन ने लगाया, ठीक है। आईक्यू का फॉर्मूला क्या है, IQ is equal to mental age upon chronological age into hundred, ठीक है। अब हम इनको भी डिस्कस करेंगे, ये तीनों चीजें क्या है, ताकि आपको और भी ज्यादा क्लैरिटी हो जाए, ठीक है। सबसे पहले देखो क्या होता है मानसिक आयु। मानसिक आयु क्या होती है भाई, मानसिक आयु वो आयु है जो ज, मतलब इसको अगर मैं देखूं कि मानसिक आयु जो है वो सबसे पहले बीने ने दिया था, ये याद रखना। किसने दिया था, बीने, बीने ने दिया था सबसे पहले मानसिक आयु, ठीक है, 1905 में, ये याद रखना है। और इसमें है यह किसी व्यक्ति द्वारा वह सीमा है जो उसके कार्यों द्वारा जानी जाती है। मतलब कि ये क्या होता है कि भाई आप जिस लेवल का काम कर रहे हो वो आपकी मेंटल एज होती है। मतलब अगर किसी बालक की आयु 9 वर्ष है तो वह परीक्षा में 9 वर्ष की आयु आयु के बालकों के समान ही काम करेगा, तो ही वो 9 वर्ष का माना जाएगा। मेंटल एज का मतलब है कि भाई आप, आप, आप किस लेवल का काम कर रहे हो, किस उम्र का आप काम कर रहे हो, उसको मेंटल एज माना जाता है, यानी कि जो वो काम कर ले रहा है, ठीक है। अब देखो मेंटल एज का सूत्र, अगर हमें मेंटल एज निकालनी है तो हमारा सूत्र कुछ इस तरह हो जाएगा, ठीक है। आपकी वास्तविक आयु, उसके बाद आपकी बुद्धि लब्धि और आप 100 से उसको डिवाइड करोगे, ठीक है। अगला देखो क्या है, वास्तविक आयु। वास्तविक आयु क्या होती है, हमारी जो रियल एज है, यानी कि जन्म से लेकर के आज तक जो आपने आपका जो समय है, आपका बर्थ, जो आप बर्थडे सेलिब्रेट करते हो, वही हमारी क्या होती है, वास्तविक आयु होती है, ठीक है। मेंटल एज जो हम मेंटली कर रहे हैं एंड वास्तविक आयु जो हमारी रियल एज है, ठीक है। ये हमारी क्या होती है, तैथिक आयु होती है, यानी कि तिथि के अनुसार, ठीक है। अगर आपको जन्म लिए हुए जैसे कि 20 वर्ष हो गए तो अब वो आपकी क्या हो जाएगी, वास्तविक आयु हो जाएगी। वास्तविक आयु को हम इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। ये तो आपको याद ही रखना है, एक फॉर्मूला याद रखोगे तो ये सब आप निकाल लोगे। तीसरी चीज आती है हमारी बुद्धि लब्धि। अब ये बुद्धि लब्धि का कंसेप्ट दोबारा से देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बुद्धि लब्धि तो क्या होता है, संप्रत्यय जो है वो बिने साइमन परीक्षण के संशोधन के परिणाम स्वरूप हुआ था, ठीक है। बुद्धि लब्धि का संप्रत्यय कब आया, बुद्धि लब्धि का जन्म कब हुआ, जब बिने साइमन परीक्षण को जो टर्मन थे उन्होंने उसको रिवाइज किया था 1916 में, तभी उन्होंने वो जो टर्मन थे वो आईक्यू का फॉर्मूला लेकर के आए थे, ठीक है। याद रखना फॉर्मूला लेके आए थे, कंसेप्ट आईक्यू का टर्मन लेके नहीं आए थे, टर्मन ने फॉर्मूला दिया था। इससे पहले अगर मैं इससे पहले की बात करूं जो मैंने अभी आपसे डिस्कस किया, इससे पहले मानसिक आयु के रूप में हम बुद्धि लब्धि को मापते थे बिने साइमन परीक्षण में, लेकिन 1916 के बाद आईक्यू के रूप में हम इसको यूज करने लगे जब टर्मन ने इसको चेंज किया, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कि इससे पहले ये तो हो गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो क्या है कि विलियम स्टर्न ने 1912 में ही पहले सुझाव दे दिया था, उसके बाद टर्मन ने इसमें संशोधन किया। तो याद रखना है कि अगर आपसे पूछेगा कंसेप्ट ऑफ आईक्यू, ठीक है, कंसेप्ट ऑफ आईक्यू पूछेगा किसने दिया, तो, तो क्या लगाओगे, स्टर्न लगाओगे, 1912 में दिया था, ठीक है, ये याद रखना है। और अगर आपसे पूछेगा फॉर्मूला, ठीक है, अगर आपसे पूछेगा कि भाई फॉर्मूला किसने दिया, तो आप क्या लगाओगे यहाँ पे, फॉर्मूला लगा, फॉर्मूला पूछेगा तो टर्मन लगाओगे, ठीक है, यानी कि आईक्यू का फॉर्मूला तो टर्मन, कंसेप्ट तो स्टर्न, ठीक है, स्टर्न ने कंसेप्ट दिया था और फॉर्मूला किसने दिया था, टर्मन ने दिया था, ठीक है। अब देखो बुद्धि लब्धि का कुछ वर्गीकरण हम लोग फटाफट से देख लेते हैं, ठीक है। टर्मन ने जब अपना ये आईक्यू दिया था 1916 में, जब टर्मन ने अपना आईक्यू का कंसेप्ट दिया था, जब इन्होंने फॉर्मूला दिया, तो इन्होंने क्या है, हजार बच्चों पे इस तरह से इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और इन्होंने क्या किया, टर्मन ने बुद्धि लब्धि का वर्गीकरण किया। क्या किया टर्मन ने, आईक्यू का प्रयोग करते हुए जो है टर्मन ने बुद्धि लब्धि का वर्गीकरण किया, मतलब उन्होंने बालकों की परीक्षाएं ली और उसके बाद उन्होंने आईक्यू का क्लासिफिकेशन किया, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये टर्मन के द्वारा की गई क्लासिफिकेशन थी, ठीक है। इसको हम लोग फटाफट से डिस्कस करते हैं कि किस बालक को कौन सी श्रेणी में टर्मन ने रखा, फॉर्मूला यूज करते हुए उन्होंने किया था, ठीक है। I hope आपको इतना तो समझ आ गया होगा कि भाई 1912 में, मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ, 1912 में स्टर्न ने क्या दिया था, आईक्यू का क्या दिया, क्या दिया था, कंसेप्ट दिया था, ठीक है। उसके बाद 1916 में अगर मैं टर्मन की बात करूं तो इन्होंने आईक्यू का क्या दिया था, फॉर्मूला दिया था, ठीक है, जो हम आईक्यू का फॉर्मूला करते हैं, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला टर्मन ने दिया और इस फॉर्मूला का यूज करके इन्होंने अपनी एक क्लासिफिकेशन दी थी जो हम अब डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर सबसे पहले याद रखना कि अगर कोई बालक 140 से अधिक है, ये जो मैंने हाईलाइट किए हैं ये ज्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। 140 से अधिक बुद्धि है तो प्रतिभाशाली माना जाएगा, 120 से 140 है तो वेरी सुपीरियर है, 110 से 120 है तो अति सामान्य यानी कि सुपीरियर या औसत से अधिक बुद्धि वाला माना जाएगा। औसत सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो है ये पूछा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। 90 से 110 की बुद्धि जो है वो सामान्य बुद्धि मानी जाती है। अगर 75 से 90 की मैं बात करूं तो इसको हम बॉर्डर लाइन कहते हैं या डल कहते हैं, ठीक है। बॉर्डर लाइन याद रखना कि जो अगर सत्तर, 70 वाला एक बालक है तो वो किसमें माना जाएगा, सीमा रेखा पर माना जाएगा। उसके बाद आपके 50 से 75 आपके जो है मोरोन्स में आ जाएंगे। उसके बाद 25 से 50 मूढ़ बुद्धि, उसके बाद 25 से कम जो है वो जड़ बुद्धि में आ जाएंगे। तो आपसे ये जड़ बुद्धि ज्यादा पूछा जाता है, औसत बुद्धि भी आप बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। प्रतिभाशाली बच्चे की बुद्धि लब्धि 140 या उससे ऊपर पूछी जाती है और सीमा रेखा पर बुद्धि पूछी जाती है तो याद रखना 70 जिसकी बुद्धि लब्धि है, बेसिकली 70 है आइडल जिसको सीमा रेखा पर माना जाता है। कई बार आपको वेरिएशन मिल जाएगा, 70 75 भी हो सकता है। ये समथिंग क्या होती है, जिनकी बुद्धि लब्धि सीमा पर होती है या अल्प बुद्धि होती है, जो डल में आते हैं, ठीक है। तो ये ये था टर्मन का क्लासिफिकेशन। आई होप गाइज आपको इतनी चीजें आज के सेशन में कवर जो है क्लियर हो गई होंगी। अब हम अगले सेशन में बाकी की चीजें डिस्कस करेंगे, क्योंकि इससे सेशन बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं सारी चीजें अभी डिस्कस करने लग गई तो, ठीक है। तो हम लोग अब क्या करेंगे, अगले सेशन में हम डिस्कस करेंगे बुद्धि परीक्षणों के प्रकार और बुद्धि के जितने भी सिद्धांत थे उनको, ठीक है। आज के सेशन में हमने बुद्धि के बारे में बात की, बुद्धि के मापन के बारे में बात की, जो भी बेसिक कंसेप्ट होता है बुद्धि का उसको डिस्कस किया। आई होप आपको आज के सेशन में सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। कोई डाउट रहता है तो पूछ लीजिएगा, कोई आपको कंफ्यूजन है तो वो भी आप पूछ सकते हो। एंड चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर करना एंड कैसी लगी वीडियो जरूर बताइएगा एंड पार्ट टू जरूर देखिएगा, इसके बाद मैं अपलोड करूंगी बहुत ही जल्दी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.